Hello friends, welcome to selection desk, a path of success. मैं राहुल शर्मा स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल SELECTION DESK में। तो दोस्तों आपके लिए जो बहुत सारे स्टूडेंट के एक डाउट था, क्योंकि जो बीटेक की आपको पता है जेईएन के एग्ज़ाम की भी डेट है वो जल्दी आने वाली है और उसमें अभी तक ये भी क्लियर नहीं हुआ है कि हमारा सिलेबस क्या होने वाला है। तो ये भी एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है स्टूडेंट के साथ में। और उसी में क्या था, <coughs> बहुत सारे स्टूडेंट ने जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट थे उन्होंने एक पिटीशन डाली थी हाई कोर्ट में कि भाई हमारे लिए क्या है, हमें एलिजिबल किया जाए या नहीं। तो उसी से रिलेटेड हाई कोर्ट की तरफ से एक रिजल्ट आया है। तो हमने सोचा एक बार आपको वो चीज़ बता देते हैं कि हाई कोर्ट ने क्या कहा है इस मैटर में। तो अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि जो भी डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं अभी भी जेईई एग्ज़ाम के लिए, तो वो भी अभी भी इस चीज़ के लिए तैयार हो जाएँ कि भाई उन्हें क्या करना है, आगे किस एग्ज़ाम की तैयारी करनी है <clears throat> और क्या-क्या करना है। तो वो सारी चीज़ें आपको उस नोटिस में बता देते हैं अगर जो आया हुआ है हाई कोर्ट की तरफ से। तो I hope आप उस चीज़ को समझ सकोगे। तो सीधा हम लेके चलते हैं आपको उस नोटिस की तरफ। तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है हाई कोर्ट से भी नहीं मिला बेरोजगार डिप्लोमाधारियों को राहत, अब क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, जो डिप्लोमा वालों ने <clears throat> petition लगाई थी कि जेईई एग्ज़ाम में जो rseb बोर्ड में जो निकली हुई है उसमें डिप्लोमा वालों को भी allow किया जाए, क्योंकि उनके लिए अभी तक कोई भी वैकेंसी नहीं है। तो हाई कोर्ट की तरफ से जो आया हुआ है वो हम सीधा आपको यहाँ पढ़ाते हैं। इसमें क्या आया हुआ है, ये पेपर की कटिंग है और जो ऑफिशियल नोटिस है वो भी हम नीचे ऐड कर देंगे, जो हाई कोर्ट की तरफ से आया तो वो भी आप एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसमें आप देख सकते हो, इसमें लिखा है विद्युत डिस्कॉम में अब इंजीनियरिंग में डिप्लोमा डिप्लोमाधारी नहीं बन सकेंगे जेईएन, यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में उसमें डिप्लोमाधारी जेईएन नहीं बन सकेंगे। ये जोधपुर अखबार की कटिंग और ये जोधपुर की खबर थी, उसमें आया हुआ है, देखा आप पढ़ सकते हो सीधा सीधा। यहाँ पे लिखा हुआ है इंजीनियरिंग में डिप्लोमाधारी विद्युत डिस्कॉम में कनिष्ठ अभियंता यानी कि जेईएन नहीं बन सकेंगे। इन पदों पर केवल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा डिग्रीधारी ही आवेदन कर सकेंगे, यानी कि अभी जो वैकेंसी आई है, क्योंकि वर्ष 2016 के विद्युत नियमों के प्रावधानों में बदलाव कर कनिष्ठ अभियंता द्वितीय का पद समाप्त कर दिया गया है, यानी कि जेईएन टी टू का जो पद था उसको समाप्त कर दिया गया है। यानी कि जो दो हज़ार, I think आठ में या नौ में जो लॉलीपॉप दी गई थी वो लॉलीपॉप भी आपसे छीन ली गई है, यानी कि कोई भी वैकेंसी नहीं है इससे रिलेटेड। डिप्लोमाधारी केवल इस पद पर ही आवेदन करने के योग्य थे, यानी कि ओनली यही पद था जिस पर आवेदन करने के योग्य थे, यानी कि जो, जो जेईएन टू था। विद्युत निगम की ओर से इस जवाब के बाद हाई, Rajasthan high court ने नियमों को चुनौती नहीं देने की वजह से इस संबंध में दायर याचिका को खारिज कर दिया गया है। यानी कि जो याचिका दायर यानी पिटीशन डाली गई थी तो उसको खारिज कर दिया गया है। और सीधी सी बात है, अब इसी कोर्ट, इसी चीज़ को लाको आप high court में हुआ है और कहीं पे जाके अच्छे वकील के साथ वापस करो तो कुछ हो, क्योंकि भाई जो इन्होंने वकील किया होगा यानी जो इन्होंने एक्सक्यूज़ दिए होंगे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड ने, वो ज़्यादा अच्छे होंगे क्योंकि उनके पास पैसा है, आप जान सकते हो। तो इस सब नोटिस से आप सीधा जान सकते हो, मतलब कुल मिला के ये कि डिप्लोमा वाले अब कभी भी जेईएन के एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल नहीं होंगे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में। वैसे ओनली डिप्लोमा वाले नहीं, मैं डिग्री वालों की भी बात करूँ, आप लोग भी एलिजिबल नहीं होंगे एक तरह से, क्योंकि अब कोई वैकेंसी आने वाली है नहीं, ये भी श्योर हो चुका है। और जो वैकेंसी अभी चल रही है वो भी आपको पता है किस तरह से चल रही है, मतलब उस एग्ज़ाम का होना या ना होना कोई मायने ही नहीं रखता, क्योंकि आप लोगों ने अभी तक सिलेबस ही क्लियर नहीं किया है कि एग्ज़ाम में आएगा क्या। आपने एक छोटा सा नोटिस जो प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट किया था उसमें एक नोटिस डाल दिया था, आप लोगों ने नहीं डाला था, वो हमें पता है। <coughs> उपेंद्र यादव जी जब गए थे तो उनको एक दे दिया था। तो ये भी आप आपके पास एक्सक्यूज है कि भाई हमने तो ऑफिशियल साइट पे नहीं डाला तो हम कैसे मान लें कि हमने कुछ दिया है। तो ये स्टूडेंट के साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है कि वो राजस्थान जी के पढ़ें या ना पढ़ें, क्योंकि अड़तालीस नंबर की आएगी, अगर चेंज नहीं हुआ तो प्रॉब्लम, अगर चेंज हो गया तो प्रॉब्लम, क्योंकि अगर चेंज हो गया तो मुझे जहाँ तक लगता है ये आठ से दस दिन में अगर नोट्स डालते हुए तो एग्जाम ले लेंगे, दस दिन में आप क्या राजस्थान जी को पढ़ोगे, और अगर नहीं पढ़ोगे तो वही सेम पुराना पैटर्न आएगा, तो उसमें वैसे ही स्टूडेंट की हालत ख़राब हुई बाहर वाले कैंडिडेट का। और इसमें बाहर वाले कैंडिडेट का रीज़न भी है, क्योंकि 2008 में जो कैंडिडेट लड़े थे वो सारे सारे बाहर वाले हैं, वो थोड़ी ना चाहेंगे कि भाई यहाँ राजस्थान के लगे, वो तो यही चाहेंगे ना कि कि हमारे भाई बहन लगे यहाँ पे। तो समझ सकते हो काफ़ी बड़ा गेम चल रहा है इसमें, और जो अधिकारी हैं उनको सीधे सीधे रुपए पहुँच ही जाएंगे, तो उनको क्या प्रॉब्लम है। तो डिग्री वालों के लिए भी, भी प्रॉब्लम है। बाकी डिप्लोमा वाले भाइयों, आपके लिए ये चीज़ क्लियर हो चुकी है कि आपके लिए कोई भी वैकेंसी नहीं आने वाली है जेईएन में, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में, ये क्लियर इन्होंने बोल दिया है हाई कोर्ट ने। अब आप चाहे मानो या ना मानो, और आप अब एक ही काम कर सकते हो सारे कि आप प्रोटेस्ट करो और गहलोत जी को सीधा बोलो कि अगर आपको जीतना है, कुछ भी करना है तो हमारे लिए कुछ करो, वरना सबसे पहले आप ये जो डिप्लोमा का जो धंधा चला रहे हो ना बैठ के, जो स्टूडेंट को लूट रहे हो, इसको बंद करो, डिप्लोमा कोर्स को बंद करो। क्योंकि यार जब आप कोई मतलब आप सीधा सब एक मैटर बना सिंपल समझ सकते हो, आप कोई चीज़ बना रहे हो, अब उसको कोई खाएगा ही नहीं तो उसको फिर बनाने का मतलब ही क्या है। तो वही सेम सिचुएशन यहीं पे है कि भाई जब आपको डिप्लोमा से कोई जॉब देनी ही नहीं है तो फिर आप ये कोर्स करवा ही क्यों रहे हो, इसका मतलब ही क्या है। मतलब आप दसवीं पढ़ते हो, अब दसवीं में आपको पता है चलो भाई हर किसी में काम आती है। अब अगर किसी भी एग्जाम अगर ये कभी मांगे ही नहीं कि भाई आपके पास दसवीं हो, कोई मायने नहीं रखता, आप तो सीधा बस आओ और अपनी नॉर्मल डिटेल डाल दो और एग्जाम दो, तो फिर दसवीं क्यों करे आदमी। तो वही सेम सिचुएशन है ना कि भाई जब डिप्लोमा से कोई जॉब ही नहीं मिलनी तो भाई उसको करवा के उसको सीधा, अभी तो फिर अलग से और कॉलेज खोल रहे हैं, तो मतलब अपना धंधा चलता रहिए ना गवर्नमेंट का, बाकी स्टूडेंट मरे या ना मरे कोई मतलब नहीं है। तो I hope आपको ये हाँ वीडियो समझ में आ गया हो। बाकी मुझे पता है ये डिप्लोमा वालों को किसी को भी पसंद नहीं आया होगा, क्योंकि ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है कि भाई वो इस चीज़ पे एलिजिबल नहीं होंगे, ये क्लियर हो चुका है। तो बाकी अब देखते हैं क्या करना है आप सब लोग। हाँ तो प्लीज़ अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जो भी आपके डिप्लोमा स्टूडेंट हैं या जो जो ग्रुप हैं जहाँ लोगों को डाउट है अभी भी अभी भी वो लोग सोच रहे हैं तो उनका कुछ हो सकता है, तो वो प्लीज़ इस चैनल वीडियो को शेयर करके उन्हें ये क्लियर कर दीजिए कि भाई गवर्नमेंट इस चीज़ को नहीं मानने वाली। यहाँ तक कि हाई कोर्ट ने भी इस चीज़ को मना कर दिया गया है कि डिप्लोमा के लिए जेएन पोस्ट एलिजिबल नहीं है। वैसे मेरे एक यही एक चीज़ मेरे डाउट है कि चलो ठीक है यहाँ पे आप एलिजिबल नहीं कर रहे हो, अदर स्टेट में फिर क्यों एलिजिबल है? ये भी तो फिर वही सेम सिचुएशन है कि भाई इधर से जो पिटिशन डाली गई है नॉर्मल एक दो लड़कों ने डाल दी, ठीक है, उस पर इतना दबाव भी नहीं होगा हाई कोर्ट को, सीधा यहाँ के अधिकारियों ने एक्सक्यूज़ दे दिए होंगे तो केस रफा दफा हो गया। तो वही सेम सिचुएशन, जब तक आप स्ट्रॉन्ग केस नहीं लड़ोगे किसी भी चीज़ के खिलाफ तब तक कुछ नहीं हो सकता। तो तो यही है आपके लिए देने के लिए ज़रूरी था, हमने सोचा आपको प्रोवाइड करा। और इससे जो ऑफिशियल नोटिस है वो भी हम नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे, जो जो हाई कोर्ट की तरफ से आया हुआ है उसको भी आप पढ़ लीजिएगा। मगर उसका पूरा एक निचोड़ यही है कि आप लोगों की जो जे एन टू की जो पोस्ट थी वो कैंसिल कर दी गई है और जे एन वन में तो आप एलिजिबल थे ही नहीं। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। तो thanks for watching friends, bye friends.